हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं Binance लॉन्च पूल के फिफ्टियथ प्रोजेक्ट के बारे में, जिसका नाम है इथीना। और इसके पहले अगर आपको ध्यान हो, ईथ फाई आया था जो 23 सेंट के आसपास में लॉन्च हुआ और 8.66 डॉलर का हाई लगा चुका है। काफी अच्छा रिटर्न दिया, लगभग 30x से भी ज्यादा इसने रिटर्न दिया। वैसा ही हो सकता है कि ये भी चला जाए, इसलिए इसमें पार्टिसिपेट करना मत भूलना। फ्री में आपको अर्न करने का एक पैसिव अर्निंग का मौका मिल रहा है, जहां पे आपको सिंपली आपको बीएनबी या एफडीयूएसडी आपको स्टेक करने हैं और इसके बदले में आपको यहाँ पे इनके टोकन जो है वो रिवॉर्ड के तौर पे आवरली यहाँ पे स्नैपशॉट होगा और वो मिल जाएगा। तो इसके बारे में आपको बताते हैं क्या है इथीना प्रोजेक्ट और कैसे यहाँ पे आपको रिवॉर्ड अर्न करना है, कैसे आपको क्लेम करना है, वो सब आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, चैनल पे नया है सब्सक्राइब और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दीजिएगा, जैसे आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलते रहे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहां पे बताते हैं पूरे डिटेल में इथीना के बारे में। सो, यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो Binance ने इंट्रोड्यूस कर दिया है Ethena ENA on Binance launch pool. Farm कर सकते हैं आप ENA token by staking BNB and FDUSD। ये Binance का फिफ्टियथ प्रोजेक्ट रहने वाला है और ये एक सिंथेटिक डॉलर प्रोटोकॉल बना रहे हैं। एक तरीके से यूएसडीटी या यूएसडीसी जैसा ही इनका खुद का स्टेबल कॉइन ये लॉन्च करेंगे, जिसका नाम यूएसडीई रहने वाला है। और आज से ही फार्मिंग इसकी स्टार्ट हो गई है तीस तारीख से और एक तारीख तक चलेगी। दो तारीख को ये यहाँ पे Binance में लिस्ट हो जाएगा। अलग अलग पेयर्स में यहाँ पे आपको ट्रेडिंग इसकी दिखाई देगी। पर उसके पहले देखो, आपको अगर इसमें अप्लाई करना है तो आपका Binance में अकाउंट होना चाहिए। इंडिया में अगर आप इसे यूज़ कर पा रहे हैं वीपीएन यूपीएन के थ्रू तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी यहाँ पे यूज़र हैं तो बेस्ट रहेगा। अगर आप बाहर से हैं, कहीं कंट्री से, दूसरी कंट्री से और एक्सेस कर पा रहे हैं तो कमेंट में नीचे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके अकाउंट क्रिएट करके यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। बीएनबी और एफडीयूएसडी आपके पास में होना चाहिए, वो आपको बाय कर लेना है। उसके बाद में आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो मैक्स टोटल टोकन सप्लाई जो है इसकी 15 बिलियन के आसपास में रहने वाली है। 2% यहाँ पे max token supply launch pool में रिवॉर्ड में मिलने वाली है। Total 9.5% token supply initial circulation में यहाँ पे आएगी। इथीरियम ब्लॉकचेन पे बना प्रोजेक्ट है और यहाँ पे हार्ड कैप पर यूज़र आप यहाँ पे देख सकते हैं। जितना बीएनबी में अगर आप स्टेक करोगे तो ज़्यादा मिलेगा, एफडीयूएसडी में यहाँ पे कम होने वाला है। साथ ही यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं किसमें कितना आपको स्टेक करना है। टोटल रिवॉर्ड यहाँ पे बीएनबी और यूएसडीटी में, एफडीयूएसडी में कितना मिलने वाला है वो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे Binance लॉन्च पूल की डिटेल पे यहाँ पे अगर हम जाके देखें तो देखो बीएनबी और एफडीयूएसडी पूल में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लगभग 17 मिलियन डॉलर के आसपास में बीएनबी पूल में अभी यहाँ पे स्टेक हो चुका है और लगभग यहाँ पे वन मिलियन के आसपास में लगभग यहाँ पे एफडीयूएसडी में हो चुका है। यहाँ पे अगर हम बात करें वेबसाइट की तो ये है इथीना की वेबसाइट, जहाँ पे आप देख सकते हो टीवीएल इनका 1.5 बिलियन जा चुका है। यील्ड यहाँ पे दे रहे हैं 35.4% की, 115.25 के यूज़र रजिस्टर्ड यहाँ पे हो चुके हैं और यहाँ पे आप airdrop भी अर्न कर सकते हैं। पहले ये airdrop आया था तो उसमें अगर आपने पार्टिसिपेट किया होगा तो वो भी आप क्लेम कर पाएंगे। साथ ही ये बैक्ड बाय है काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट द्वारा। ड्रैगन फ्लाई ने, आर्थर एस ने यहाँ पे इसे बैक किया है, Binance lab, OKX venture, Bybit और डेरिबिट ने यहाँ पे इसे बैक किया है। तो हो सकता है इन एक्सचेंजेस पे भी ये लिस्ट होता हुआ आपको दिखाई दे। अगर हम बात करें ये क्या कर रहे हैं तो यहाँ पे देखो इन्होंने ओवरव्यू में दिया हुआ है, इथीना एक जो है सिंथेटिक डॉलर प्रोटोकॉल बिल्ड कर रहे हैं on Ethereum that will provide a crypto native solution for money not reliant on traditional banking system infrastructure. और ये इसे कहने वाले हैं इंटरनेट बॉन्ड। तो ये कुछ इस तरीके का यहाँ पे प्रोजेक्ट रहेगा। यूएसडी इनका स्टेबल कॉइन ये लॉन्च करने वाले हैं। अगर हम यहाँ पे करंट प्राइस की बात कर रहे हैं तो देखो यहाँ पे एवो जो, अ, डेक्स है उस पे यहाँ पे 61 सेंट के आसपास में इसका प्राइस ऑलरेडी ट्रेड कर रहा है। तो 60 सेंट 50 सेंट से लेके एक डॉलर के आसपास तक आराम से मान के चल सकते हो, इसका प्राइस यहाँ तक जाने के चांसेस दिख रहे हैं। अब दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको लॉन्च पूल में पार्टिसिपेट करना है, क्योंकि मोबाइल ऐप इंडिया में वर्क कर रहा है, वेबसाइट वर्क नहीं कर रही है, तो उसमें एक्सेस नहीं कर पाएंगे। आपको सिंपली मोबाइल ऐप पे लॉगिन करना है। यहाँ पे होम बटन पे आपको क्लिक कर देना है, होम पे आ जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे लोगो आपको दिख रहा है Binance का ऊपर, इस पे आपको क्लिक करके यहाँ पे मोर सर्विसेज पे क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे लॉन्च पैड का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है, देखो ऊपर ही लॉन्च पूल का, जहाँ पे ENA का फार्मिंग यहाँ पे ग्रीन में आपको दिख रहा है। इसमें FDUSD और BNB पूल दोनों आपको दिखाई दे रहा है। BNB पूल में 17 मिलियन BNB स्टेक ऑलरेडी हो चुके हैं और FD में 1 बिलियन यहाँ पे FD स्टेक हो चुका है। टाइमर आपको दिख रहा है 2 दिन 11 घंटे का, 3 दिन का है, अभी 2 दिन 11 घंटे यहाँ पे बाकी है। इस पे आपको स्टैक पे क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे सिंपली इस पे क्लिक करना है यहाँ पे BNB वाले पूल पे। उसके बाद में देखो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, आपके पास में BNB यहाँ पे होने चाहिए अगर आप BNB स्टेक कर रहे हैं। सिंपली आपको यहाँ पे आपको मैक्स पे क्लिक करना है, जितना भी आप स्टेक करना चाहते हैं यहाँ पे आपको डाल देना है। स्टैक पे क्लिक करना है और डन, यहाँ पे आपका BNB स्टेक हो गया। वापस से अगर आप रिडीम करना चाहें इसे तो यहाँ पे आप रिडीम पे क्लिक करके और सेम यहाँ पे मैक्स पे क्लिक करेंगे और ये आपका रिडीम भी हो जाएगा और जितने भी टोकन यहाँ पे आप अर्न करेंगे वो ऑटोमेटिक आपके यहाँ पे वॉलेट में ऐड होते जाएंगे। रिडीम करने की भी ज़रूरत नहीं है, जिस दिन ये लिस्ट होगा उस दिन ऑटोमेटिक आपके बैलेंस में वो शो कर जाएंगे और BNB भी वापस आपका रिफंड हो जाएगा, आपके अकाउंट में आ जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे फार्मिंग में पार्टिसिपेट करना है। मैंने यहाँ पे लगभग वन BNB स्टेक कर दिए हैं, आप लोग भी यहाँ पे कर देना। जितना ज़्यादा आप स्टेक करोगे उतना ज़्यादा आप इथीना यहाँ पे अर्न करोगे और 2 तारीख को तो लिस्ट हो जाएगा, तो बेटर है एक पैसे अर्निंग के हिसाब से आप यहाँ पे इसमें पार्टिसिपेट जरूर कर लेना। बाकी यही था दोस्तों आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.